chirag paswan ने Hajipur के साथ साथ छह Loksabha सीट और एक Rajyasabha सीट पर दावा ठोका है। दावा ठोका है मतलब ये डिमांड chirag paswan की पार्टी की तरफ से बीजेपी के सामने रखी गई है। आपको याद होगा बीते दो दिन पहले chirag paswan ने एक आपात बैठक बुलाई थी जिसमें गठबंधन को लेकर वो फैसला लेने वाले थे, लेकिन इस पर अभी कोई फैसला नहीं लिया गया। हालांकि बीजेपी के सांसद नित्यानंद राय जो है वो उस मीटिंग से पहले ही पहुंच गए, बंद कमरे में घंटे भर की मुलाकात हुई, लेकिन Chirag ने तब भी इस बात का ऐलान नहीं किया कि वो NDA के हिस्सा होंगे। इसके बाद खबर आई कि 18 जुलाई के दिन दिल्ली में एक बड़ी बैठक होने जा रही है, बीजेपी के सभी बड़े नेता मौजूद रहेंगे और बिहार से जो छोटी पार्टियां हैं यानी उपेंद्र कुशवाहा, मुकेश सहनी और chirag paswan, इनके साथ बीजेपी की एक बैठक होने वाली है, जिसके बाद ये तय हो जाएगा कि ये सभी दल औपचारिक रूप से NDA का हिस्सा हैं। इनके अलावा जीतन राम मांझी की अगर बात करें तो जीतन राम मांझी जो हैं वो NDA का हिस्सा हो चुके हैं। तो अब chirag paswan की बड़ी मांग जो है वो बीजेपी पूरा कर पाती है या नहीं कर पाती है। देखिए टाइम्स नाउ जो कि एक बहुत बड़ा चैनल है उस पर इंटरव्यू देते समय लोजपा रामविलास के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं राजू तिवारी ने इस बात को स्वीकारा है कि छह Loksabha सीट, जिसमें एक सीट Hajipur भी होगा और एक Rajyasabha सीट की मांग अगर बीजेपी मान लेती है तो chirag paswan जो है वो NDA का हिस्सा बनेंगे। साथ ही साथ शर्त यह भी रखी गई है, ये बात तो खुद chirag paswan ने कहा है कि nitish kumar किसी भी कीमत पर बीजेपी के साथ अब अलायंस में नहीं आने चाहिए, नहीं तो chirag paswan NDA में नहीं आएंगे। तो इन शर्तों पर बीजेपी कितना अमल करती है इस पर निर्भर करेगा कि 18 जुलाई के बाद शायद इस बात का ऐलान हो जाएगा कि chirag paswan जो हैं वो NDA का हिस्सा होंगे या फिर नहीं होंगे। अब देखिए Chirag की डिमांड के बाद सवाल ये उठता है कि Chirag पीएम मोदी को कितना फायदा पहुंचा सकते हैं। तो nitish kumar पहले ही आरोप लगा चुके हैं कि बीजेपी के इशारे पर Chirag ने उन्हें बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में काफी नुकसान पहुंचाया। अब नीतीश के आरोप सही हो या गलत, लेकिन जदयू को नुकसान पहुंचाने वाली बात से कोई इनकार नहीं कर सकता। ऐसे में जितने भी सियासी पंडित हैं, पॉलिटिकल जानकार हैं, वे सभी chirag paswan को साथ रखने की, यानी बीजेपी अगर chirag paswan को साथ रखती है तो बीजेपी को चुनाव में बड़ा फायदा हो सकता है। बिहार में अगर chirag paswan के वोट बैंक की बात करें तो पासवान समाज जो है, दुसाध समाज करीब उसका पाँच से छह प्रतिशत एक मुश्त वोट के इकलौते हकदार आप कह सकते हैं। उस वोट पर अगर दावा है किसी का तो वो chirag paswan का ही है। तो बीजेपी के लिए ये सौदा जो है वो नफा वाला हो सकता है अगर chirag paswan NDA में शामिल हो जाए। लेकिन बड़ा शर्त यही है कि क्या पशुपति कुमार पारस और प्रिंस पासवान जो बागी हुए रामविलास पासवान की निधन के बाद chirag paswan से, वो अगर NDA में होते हैं तो क्या chirag paswan को इतनी सीटें दे पाना बीजेपी के लिए मुनासिब होगा या नहीं होगा? सीट शेयरिंग को लेकर ही पेच फंसा हुआ है। मुकेश सहनी, उपेंद्र कुशवाहा और chirag paswan तीनों अपनी अपनी दावेदारी कर रहे हैं, लेकिन NDA का हिस्सा औपचारिक तरीके से नहीं हो रहे हैं क्योंकि अभी तक सीट शेयरिंग को लेकर जो मामला है वो क्लियर नहीं हुआ है। तो 18 जुलाई को एक बड़ी बैठक दिल्ली में की जा रही है, जिसमें ये सभी प्रमुख दल के नेता मौजूद रहेंगे, बीजेपी के सभी बड़े नेता वहां पर मौजूद रहेंगे और बिहार में जो 40 Loksabha सीट है इसमें सीट शेयरिंग को लेकर जो फॉर्मूला है वो तय करना है। लेकिन 6 Loksabha सीट, जिसमें एक सीट Hajipur होगा जहां से मौजूदा सांसद पशुपति कुमार पारस हैं, और एक Rajyasabha सीट की मांग जो है वो chirag paswan की पार्टी ने स्पष्ट तौर से बीजेपी के सामने रख दिया है। बीजेपी को अंतिम फैसला लेना है कि वो कितनी सीटों पर Chirag को मना पाती है, तैयार कर पाती है। लेकिन उससे भी बड़ा सवाल यह है कि पारस के रहते हुए, यानी chirag paswan के चाचा के NDA में रहते हुए Chirag कितना अपने आप को एडजस्ट NDA में कर पाएंगे। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। आप बने रहिए The Bihar Top के साथ। मेरा नाम उदीप तारन है। बहुत बहुत शुक्रिया।